जैहिंद वंदे मातरम, भारत में कैसी स्थिती है, आप अंदाजा लगाए, कलकत्ता के एक सरकारी होस्पिटल में जो मोर्चरी, जो पोस्ट मार्टम हाउस होता है, उसके शवों की देखरे करने के लिए, सहयोगी के लिए, कुछ पोस्ट निकली, उन पोस्ट में 6 पदों के दूसरी जिनया पर रखने के लिए, जिसको बोलचाल की भाषा में डॉम कहा जाता है, उस पोस्ट के लिए 8000 लोग अप्लाई कर रही हैं, और ये पड़े लिखे लोग हैं, उस पोस्ट के लिए जो क्वालिफिकेशन की आउशक्ता थी, वो आठवी थी, लेकिन आठवी क के क्वालिफिकेशन के अगेंस्ट में, पीसडी की वे, एंबीए की वे, बीबीए की वे, एमसी की वे, एंबीए की वे, एंटेक की वे लोग अपलाई कर रही हैं, अपने भारत में, देखे, जब लोड मेकाले ने 1888 में इंडियन एडूकेशन एक्ट बनाया, उससे पहले गुलाम बनाना है, तो भारत के शिक्षा वेवस्था को, भारत की भाषा को, भारत की संस्कृति को, भारत के गोरव को नश्ट करना पड़ेगा, तो उसने योजना बनाई कि इस देश में संस्कृत को नश्ट करना है, भाषा और शिक्षा को नश्ट करना है, इसी से हम इस उसके लिए अनगरेजों ने सूण योजि तरीके से भारतीय शिक्षा व्वस्था को भारत के साहित्य को भारत के दर्शन को भारत के परंपरागत ईज्यान-विज्यान को जुटलाया और ये स्थापित किया भारतियों के मन में कि तुम गुलाम बनने के लायक हो, तुम मूर्ख हो, तुम नालायक हो, तुमारे अंदर कोई ग्यान भी ग्यान नहीं है और तुम अंग्रेजों के शाषन को स्विकार कर लो और भारतियों के मन में ये बैठाया गया कि हम तुम्हारा उधार करने के लिए तुम्हें ऐसे सब्वेता के लोग बनाने के लिए जंगली से तुम्हें अच्छी सब्वेता के लोग बनाने के लिए यहाँ पर आये हैं, ये विचार डालने के लिए उन्होंने संस्कृत को और भारतिय शिक्षा को नश्ट किया, आप इसे एक वाक्य को, इसी एक रिचा को, संस्कृत के एक मंत्र को, एक रिचा को डीकोड करके उसके उपर अनुसंधान करके उसको आगे बढ़ा कर आज दुनिया को मानोता को रोगमुक्त बनाने का काम परमकुजे स्वामी जी माराज पतंजली योग पीट करना है। इस संस्कृत के अंदर, कितना गयान- विच्यान स्चूपा है आप अप लगा लिजिए, कि संस्कृत भहाषा है यह संस्कृत ही ग्यान- विच्यान की भहाषा है पूरी दुनिया की जितनी भहाषाएं उनमें हम अँलग-अलग पर शब्दों का क्रम देखें, अलग-अलग वर्ण विन्यास देखें, अलग-अलग हम भाषाओं में व्याकरण को देखें, तो केवल संस्कृत ऐसी भाषा है, जिसका लोजिकल आधार है, जिसका तारकिक आधार है, जो सबसे एधुतिय भाषा है, जिसका जो साइंटिफि आते हैं वायुविद्या की बात करते हैं तो सारी गरसी जाते हैं विजुद्ध शास्त्र की बात करते हैं विमान शास्त्र की बात करते हैं स्वास्त की शास्त्र की बात करते हैं कोरोना के काल में आयुर्वेद ने बताया कि किस मेकार से आधुलिक विग्यान पिछड़ा हुआ है, और आज भी प्रासंगिक है, सारा ज्यान विग्ञान हमारे वेद, वेद, दर्श्न, धर्व, शास्त्र और संस्कृत में नहीं तह संस्कृत में दिखा हुआ है ना लंदा नाम का एक विश्व जाल यह था लगबद 800-800 साल पहले एक हमलावर आया ऐसी लाख पंडूलीपियों को जला दिया छे महीने तो उसकी लाफों की सेना, उसके उपर उन पांडुलीपियों को जला जला कर पानी गर्म करती रही, आग में जौंकती रही, तो भी आज इस संस्कृत का विकुल साहित है हमारे देश में बचा हुआ है। आज पानेनी की अश्का ध्यारी के उपर संस्कित के व्याकरण के उपर शोध कर रहा है, आजारों की संच्छा में पांडी विक्यां उसके अपने पास रख्की हुई है कि हम भारतिय ग्यान विध्यान से क्या निकाल सकते हैं उसको निकाल देवरा कु जानकर आश्चे पर भारत में जितने शोध हो रहे हैं उससे ज्यादा शोध विदेशी कंपनियां कर रही हैं, यूरोप की अमेरिका के लोग कर रहे हैं, वाँची सरकारी कर रहे हैं भारती ग्यान विध्यान को, भारत की बद्धिक संपता को चुड़ाना चाहते हैं, आपने सुना होगा ह इतना गहरा ग्यान विध्यान है कि 80,000,000,000 विप्यान जो लनातार आकरमणों से जला दी गई, उसके बाद भी आज भी जितना कुछ हमारे पास बचा हुआ है, उससे हम पूरी दुनिया की सबसे बड़ी भाशक्ति बन सकते हैं, आउशक्ता के वाल इस बात की है, कि हमें स संस्क्रिट के वांग में में निगीत है, छेसो इसापुल रगवग आज से धाया साल पहले बोधायम नाम के हमारे संस्क्रिट के विद्वान हुए है, उन्होंने जिसको आज पाइथाग वरस प्रवेक पढ़ाया जाता है, वो हमें दी थी, आरे बट में पाँच्वी सद है, यदि एक बच्चे को सिखा दिया जाए, तो उसके लिए गणित बहुत आसान हो जाएगा, उसके ओपर पूरी दुनिया में निसर चोड़िए, पूरी दुनिया में उसको सिखाया जा रहा है, लेकिन यही मेहिदि गणित के सुत्र भारत के लोगों ने भुलाय हुए हमारा रचायन विग्ञान कितना उनत था, कि दिल्ली के उस लोस्तंग को आज हजारों साल होने के बाद भी जंग नहीं लगा है, आज भी हम ऐसा लोहा नहीं बना सकते, जिसके उपर जंग नहीं लगा है, लेकिन दिल्ली में हजारों साल पहले हमारे देश के धातु विग जिन भारत के अंदर रहा है, ऐसी सिविल इंजिनेरी भारत के अंदर रही है, और देखे, यह हमारे संस्कृतों ने जैन विज्ञान है, वो अनूं से लेकर, प्रमानूं से लेकर, मानसिक्रिया के एक एक विचार से, जो तरंग उत्पर होती है, उस तक, नक्षत्रों के, ता संस्कृत के वांगाय में, संस्कृत की भाशा में है, हव्षैक्ता इसको डी कोड करने की ए and इसको डी कोड करने के लिए we go do दिया है कि वो अन्य है जैसे अंग्रेजी से दूसरी भाषां को दिखाता है ट्रासलेशन के लिए संस्कृत पिखाएगा संस्कृत के बारे में विच्षो में शूर्च चेल रही है संस्कृत कितनी अधूत है हमारा आयूवेड कितना अधूत है देके स्वास्त की परिभाशा क्या है, यह आज तक हमारे वैज्ञानी की पूरी तरह से निर्धान नहीं कर पाए हैं, लेकिन महर्शी चरक ने आज इसे, ऐसा तो लोग मानते हैं कि 5,000 साल पहले, चरक सहीता में जो स्वास्त की परिभाशा दी, उसके आसपास आधुरिक वि प्याकरण में, संस्कृत भाशा में, आप बी ए कर सकते हैं, आप मे कर सकते हैं, और बी ए में करने के बाद आने वाले समय में इसे सारे जवस्ता को चेर्ज करने के लिए, पुछे स्वामी जी माराज ने चिंतन किया है, कि हम भारतिय शिक्षा बोर्ड की स्थापना यानि कि एक لاख स्कूल जुडने वाले हैं, और ये जो एक लाख स्कूल जुडएंगे, उसमें हर विद्याले में, एक-एक संस्कृत की आचारे की संस्कृत की आउशक्षा पढ़ने वाली है, अभी हमारे देश में, संस्कृत की आचारे यदि हम ढूडे, तो आचारे मिल को सब्सक्राइं को सब्सक्राइँ गाइन विए के सब्सक्राइव जरू आपको सब्सक्राइब गरें थे नीचे 2प अपकी तक चोटा आई है ने को अगे ब incentives प्रियोश्टा हें, उसको आगे बेरोजगारों की लाइन में न लगना पढ़ें B.A.M.A. करने के बाध, B.S.C. M.S.C. करने के बाध, ब B.A.M.A. करने के बाध उसको किसी होस्पिटल में डूम के लिए, किसी प्रयोक्षाला सहाय के पद्ध के लिए प्लाई ना करना पड़े, बेरोज़वारों की रिस्क में ना लगना पड़े, तो उसके लिए आप संस्किर्थ साहित्य में संस्किर्थ व्याकरण पे पतंजली विश्वी तैले से जोड़कर आप B.A.M.A. करें, आपका सब के मादम से, शोशल मीडिया के मादम से अधित सदिक शेयर करें, जैहन, बंदे मात्रम, भारत माता की जाए.